हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में हम उपसहसंयोजी यौगिकों के IUPAC नामकरण को समझेंगे। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दो उपसहसंयोजी यौगिकों के यहाँ पर सूत्र को लिख लेते हैं। एक K four F E C N six और दूसरा सी ओ, इससे चालू करेंगे एन एच थ्री, ये पांच अणु रहेगा और इसी के साथ रहेगा सी ओ थ्री, बड़ा कोष्टक बंद और कोष्टक के बाहर सी एल। अब इन दोनों यौगिकों में देखिए एक एक बड़ा कोष्टक दोनों में लगा हुआ है। ये बड़ा कोष्टक ही कहलाता है उपसहसंयोजी मंडल। तो इसमें यहाँ से यहाँ तक उपसहसंयोजी मंडल है और इसमें यहाँ से यहाँ तक उपसहसंयोजी मंडल है। अब नामकरण के नियम में देखिए, पहला नियम है धनायन का नाम पहले करेंगे। तो ये ध्यान रखना है हमको कि ये उपसहसंयोजी मंडल धनायन है या फिर उससे जुड़ा हुआ जो भी बाहर यौगिक या तत्व है वो होगा। तो जो धनायन होगा उसका नाम हमको पहले करना है। पहचान का सबसे सरल तरीका है जो पहले आया उसका नाम पहले कर दीजिए। अर्थात इसमें पोटेशियम धनायन है और यह मंडल ऋणायन। इसमें देखिए यह मंडल पहले आया तो ये धनायन है और क्लोराइड ऋणायन। तो जो पहले धनायन है उसी का नाम हमको पहले लिखना है। तो इसमें पोटेशियम का नाम पहले लिखा जाएगा, उसके बाद इस मंडल का। इसमें इस मंडल का नाम पहले लिखा जाएगा, उसके बाद क्लोराइड का। और एक चीज ध्यान रखना है, इस मंडल के बाहर जो भी, जैसे पोटेशियम यहाँ देखिए कितने अणु हैं, चार, तो इसके लिए हम टेट्रा यूज नहीं करेंगे। बाहर जो भी लिखा रहेगा उसको साधारण लिख देते हैं। इसमें यदि क्लोराइड जुड़ा है तो बस क्लोराइड, सी एल टू लिखेगा तो डाइक्लोराइड नहीं। मतलब इसकी संख्या को यहाँ ध्यान नहीं देना है, हमको सीधे इसको सिंपल शब्दों में लिखना है। जैसे यहाँ पोटेशियम है तो बस इसको पोटेशियम लिख देंगे, इसको टेट्रा पोटेशियम नहीं लिखेंगे इसके बाहर। अब चलिए इसके भीतर को देखते हैं। इसमें पोटेशियम के बाद इसके भीतर का नामकरण करना है, ये कहलाता है उपसहसंयोजी मंडल। और मंडल के नामकरण करने का नियम ये है, देखिए मंडल में सबसे पहले लिगैण्ड की संख्या को बताएंगे, उसके बाद लिगैण्ड का नाम लिखेंगे अल्फाबेट क्रम में, उसके बाद केंद्रीय धातु और उसका ऑक्सीकरण अंक। तो देखिए इसमें जैसे बड़ा कोष्टक शुरू होगा उसमें जो पहला तत्व है या धातु है यही कहलाता है केंद्रीय धातु। इसमें देखिए कौन है, Fe, इसमें देखिए कौन है, CO। तो इसको हमको पहचानना है और इससे पहले इन लिगैण्ड का, बाकी जो बचे वो सब लिगैण्ड हैं, इनका नामकरण करना होगा। यहाँ जो सबसे ज़्यादा प्रयोग में लाए जाते हैं लिगैण्ड, उसका नाम मैं यहाँ पे लिख दिया हूँ। मुख्यतः दो ही प्रकार के लिगैंडों का उपयोग अधिकांश किया जाता है, ऋणात्मक लिगैण्ड और उदासीन लिगैण्ड। धनात्मक लिगैण्ड बहुत कम प्रयोग में लाए जाते हैं।
इसमें ध्यान रखना है ऋणात्मक लिगैंड जो होंगे उनके अंत में हम लोग ओ लगाते हैं, जैसे देखिए Cl क्लोरो, लेकिन अभी आजकल जो हैलोजन है ये क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन और फ्लोरीन, इन चारों को आजकल बदल दिया गया है, संशोधित करके इनका नाम क्लोरो के जगह में क्लोरीडो लिखेंगे, ब्रोमो के जगह में ब्रोमिडो लिखेंगे, आयोडो के जगह में आयोडिडो लिखेंगे, और यदि फ्लोरीन आता है कहीं पे तो उसको फ्लोरो के जगह में फ्लोरिडो लिखेंगे। कहाँ? इस मंडल के भीतर का बात हो रहा है, बाहर नहीं लिखना है, बाहर तो क्लोराइड ही लिखाएगा, यदि बी आर आता है तो ब्रोमाइड ही लिखाएगा। इसी तरीके से जो भी आएंगे, जैसे साइनाइड तो साइनो, ओ एच है तो हाइड्रॉक्सो, एन ओ टू नाइट्रो, और इसका ही एक दूसरा O N O nitrito, N O three nitrato, S O four sulphato, C O three carbonato, N H two amido. और दो यहाँ पे हैं, देखिए ये C two O four oxalic acid से बना है तो ये कहलाता है ऑक्जेलेटो, इसके ऊपर दो ऋणात्मक आवेश होता है। एथिलीन डाई एमीन टेट्राएसीटेट E D T A ये लिखा जाता है। इसमें चार एसीटेट समूह होते हैं जिनका हाइड्रोजन हटता है, इसीलिए उसके ऊपर चार ऋणात्मक आवेश होते हैं। तो ये हो गए ऋणात्मक लिगैंड। उदासीन में देखिए एच टू ओ को एक्वा, एन एच थ्री को एमीन, सी ओ को कार्बोनिल, एन ओ को nitrosyl, E N ethylene diamine, N H two C H two C H two N H two, ये इसका पूरा सूत्र है, लेकिन आपको यही देखने को मिलेगा ई एन। तो जहां ई एन रहेगा वहां पे हमको एथिलीन डाई एमीन लिखना होगा। तो ये तो लिगैंड के बारे में हो गया। इसमें देखिए इस एफी से एक प्रकार का ये सी एन लिगैंड जुड़ा हुआ है, लेकिन इसकी संख्या कितना है, छः। अब देखिए जब इसका नामकरण करेंगे तो पहले हमको लिगैंड का नामकरण करना है, उसमें लिगैंड की संख्या को पहले लिखना है। तो देखिए इसमें छः, छः के लिए हम क्या लिखेंगे, हेक्सा। आपको पता होगा दो के लिए डाई, तीन के लिए ट्राई, चार के लिए टेट्रा, पाँच के लिए पेंटा, हेक्सा, हेप्टा, ऑक्टा, नोना, डेका, ऐसे करके लिखते हैं। तो छः के लिए हो जाएगा हेक्सा। और सीएन को साइनो कहेंगे, ऋणात्मक लिगैंड है तो इसको बोलेंगे साइनो। ये लिगैंड का नाम हो गया इसमें। अब देखिए लिगैंड समाप्त हो गए। अब आ गया केंद्रीय धातु। केंद्रीय धातु को लिखने का भी एक नियम है। यदि ये उपसहसंयोजी मंडल ऋणात्मक है अर्थात ये बाद में आता है, तब हम केंद्रीय धातु के अंत में एट लगाएंगे। यहाँ पे देखिए यफी, यफी को सामान्यतः आयरन कहते हैं, लेकिन जब हम लोग एट लगाएंगे तो इसका दूसरा नाम फेरस वाला यूज करेंगे और लिखाएगा फेरेट। ये इसका नाम पूरा हो गया। अब उसके बाद इसका ऑक्सीकरण अंक, ऑक्सीकरण अंक को हम छोटा कोष्टक लगा करके और रोमन संख्या में इसके भीतर लिख देंगे। कैसे निकलेगा देखिए, तो के फोर पोटेशियम का एक होता है तो धन एक, तो यहाँ धन चार हो गया। सी एन उसके ऊपर एक ऋण चिन्ह लगा होता है तो इसीलिए इसका ऋण छः हो जाएगा। ऋण छः और धन चार दोनों को हल कीजिएगा तो इसमें आएगा दो, तो उसको रोमन संख्या में यहाँ पे इस तरीके से हम लिख देंगे इसका ऑक्सीकरण अंक को। चलिए इस नाम को देखते हैं। तो इसमें मंडल पहले आया, पहले मंडल का नामकरण होगा, मंडल में पहले लिगैण्ड का। अब लिगैण्ड में देखिए दो तरह के लिगैण्ड हैं, CO3 और NH3। इसमें हमको अल्फाबेट क्रम यूज करना है अंग्रेजी के वर्णमाला क्रम में। इसमें देखिए इसको एमीन कहते हैं, ए से चालू होगा और ये कार्बोनेटो सी से। तो पहले इसमें एमीन आएगा। कितना संख्या है, लिगैण्ड का संख्या लिखेंगे तो ये लिखाएगा पेंटा एमीन। CO3 को कार्बोनेटो एक ही संख्या में है तो इसको सीधे लिख देंगे कार्बोनेटो। अब उसके बाद देखिए यहाँ पे कोबाल्ट, लेकिन ये पहले आ गया, मतलब ये धनात्मक है, तो धनात्मक है तो इसके नाम में हम कोई परिवर्तन नहीं करेंगे, इसको सीधे लिख देंगे कोबाल्ट। ध्यान दीजिए यदि यहाँ पर कोबाल्ट रहता तो इसमें लिखा था कोबाल्टेट, और यदि एफ यहाँ पे होता तब लिखा था आयरन या फेरस लिख देते। तो कोबाल्ट अब ये खत्म हुआ तो यहाँ पे छोटा कोष्टक लगाएंगे, इसका ऑक्सीकरण को लिखना है, उसके बाद बाहर जो भी जुड़ा है ये क्लोराइड। अब देखिए ऑक्सीकरण को निकालने के लिए NH3 उदासीन है, मतलब इसका जीरो हो जाएगा। CO3 के ऊपर दो ऋण चिन्ह लगता है, एक ही अणु है तो दो ऋण हो गया। क्लोराइड के ऊपर एक ऋण चिन्ह होता है तो ऋण एक, ऋण दो और ऋण एक कितना हो गया ऋण तीन, और उसको हम इस तरीके से रोमन भाषा में ऋण तीन लिख देंगे। आप चाहे तो इस तरीके से भी निकाल सकते हैं। देखिए CO का मान लीजिए X और धन पाँच गुणे NH3 का कितना होता है जीरो, तो जीरो धन CO3 कितना है एक, और एक CO3 का ऋण दो होता है तो ऋण दो धन, बाहर क्लोराइड जुड़ा हुआ है एक संख्या में है और उसका होता है ऋण एक, पूरे का बराबर जीरो। अब इसको हल कीजिए, x धन ये तो जीरो हो जाएगा, ये दो एक कम दो तो यहाँ ऋण दो सीधे लिख देते हैं, और यहाँ पे ऋण एक बराबर जीरो या x ऋण तीन बराबर जीरो, या इसको लिखा जा सकता है x बराबर इधर जाके धन तीन। तो यहाँ धन या ऋण को नहीं लिखा जाता, सिर्फ संख्या को लिख देते हैं। तो इस तरह से आपको इनका नामकरण करना है। अब चलिए कुछ और उदाहरणों को देखते हैं। अब इन उदाहरणों को देखिए, यहाँ पे दो उदाहरण आयन वाले हैं, अर्थात इस उपसहसंयोजी मंडल के ऊपर धन या ऋण का आयन लगा होगा। इसमें इसके पहले या बाद में कुछ नहीं जुड़ा होता है। थोड़ा सा आयन बनाने के लिए भी आपको बता देता हूं। जैसे अभी हम लोग देखे थे के फोर एफ ई C N six. इसको यदि मेरे को आयन के रूप में कन्वर्ट करना है तो ये मैं चार पोटेशियम कहाँ से हटा दूंगा और इसके ऊपर चार ऋण चिन्ह लगा दूंगा, क्योंकि ये पहले जुड़ा था। यदि इधर वाले क्लोराइड को हटाते तो यहाँ पे जितना क्लोराइड हटता उतना यहाँ पे धन चिन्ह लग, लग जाता। तो इस प्रकार आयन बनाते हैं। अब चलिए इसका नामकरण करते हैं। तो देखिए यहाँ पर सिर्फ मंडल है, मंडल में पहले हमको लिगैण्ड का नामकरण करना है, उसके बाद इसको सी एन जुड़ा हुआ है छः, छः के लिए होता है हेक्सा, सी एन को साइनो कहते हैं तो हेक्सा साइनो। अब देखिए फेरस या आयरन है, ऋणात्मक है तो फेरेट हो जाएगा, आयरन इसको नहीं लिखेंगे, फेरेट। अब छोटा कोष्टक क्योंकि इसका नाम खत्म हो गया, और यहाँ पे हमको इसका ऑक्सीकरण अंक को लिखना है। तो देखिए यहाँ पे ऋण तीन, ये बराबर के उधर होता है, ये ऋण छः उधर जाएगा तो धन छः, धन छः में ऋण तीन घटेगा तो यहाँ पे तीन बचेगा, तो तीन, और उसके बाद इसमें हमको लिखना होता है आयन। तो इस तरह से इसका नाम होगा। एक चीज़, यदि आपको ऑक्सीकरण अंक निकालने में दिक्कत है तो आप इसको यफी का एक्स मानिए, धन छः सी एन है, एक का ऋण एक होता है और बराबर इधर ऋण तीन, ये बराबर की इधर चला जाएगा चिन्ह सहित। अब देखिए इसमें x ऋण छः बराबर ऋण तीन या x बराबर ऋण तीन उधर जाके धन छः या x बराबर धन तीन, तो इसी को यहाँ लिखा गया है। अब इस उदाहरण को देखिए, इसमें केंद्रीय धातु आयन कोबाल्ट है और इसमें एक ही प्रकार का लिगैण्ड तीन बार जुड़ा हुआ है। ये लिगैण्ड है एथिलीन डाइएमीन ईएन, उदासीन लिगैण्ड है, इसका सूत्र होता है N H two C H two C H two N H two. ऐसे लिगैण्ड जिनके नाम में पहले से ही डाई, ट्राई या टेट्रा इस टाइप के शब्द आते हैं, तो उसमें हम जैसे डाई, ट्राई ये सब पहले नहीं लिखेंगे, उसमें दो के लिए बीस, तीन के लिए ट्रिस, चार के लिए टेट्राकिस, पाँच के लिए पेंटाकिस, जैसे चार से अधिक है तो सबके आगे किस किस लगाते जाएंगे। तो इसमें देखिए तीन है तो तीन के लिए हम इसमें लिखेंगे ट्रिस, ट्राई नहीं लिखेंगे क्योंकि एथिलीन डाई एमीन में पहले से इसके नाम में ही डाई शब्द है, और इसको कोष्टक के भीतर लिखेंगे एथिलीन डाई एमीन। अब देखिए कोबाल्ट यहाँ पे धनात्मक आयन है, मतलब ये धन में होगा, तो कोबाल्ट को कोबाल्ट ही लिखेंगे, कोबाल्ट, और इसका ऑक्सीकरण अंक यहाँ देखिए धन तीन है, एथिलीन डाइएमीन उदासीन है, जीरो है, तो धन तीन को यहाँ पे हम ज्यों का त्यों लिख देते हैं तीन, और इसके आगे ये आयन है, ये देखिए आयन लगा हुआ है। इसको देखिए, इसमें केंद्रीय धातु ion N I, N H three, छह अणु है, सी एल टू बाहर जुड़ा हुआ है, तो इसमें मंडल का नामकरण पहले आएगा, उसके बाद क्लोराइड का। मंडल में किसका, इस एमीन का, तो इसका नामकरण में लिखेंगे हेक्सा एमीन, छः के लिए हेक्सा होता है, हेक्सा एमीन। अब उसके बाद निकिल, ये देखिए धनात्मक होगा तो इसको निकिल को निकिल ही लिखेंगे, निकिलेट नहीं लिखाएगा, तो निकिल। अब उसके बाद यहाँ पे इसका ऑक्सीकरण अंक, तो देखिए यहाँ ये तो उदासीन है तो छः का जीरो हो गया, इसमें दो, ऋण दो, तो उसी को यहाँ पे आ जाएगा इसमें दो, और उसके बाद इसको क्लोराइड। तो ध्यान रखना है डाई क्लोराइड नहीं होगा, मैं पहले ही बताया कि मंडल के बाहर जो भी रहेंगे उनको बस साधारण लिख देना है, उसमें हम डाई ट्राई ये शब्द यूज नहीं करेंगे। इसको देखिए K three F E C two O four और ये होल थ्राइस है, इसमें पहले इसी का नाम लिखा आएगा पोटेशियम, उसके बाद मंडल के भीतर में सी टू ओ फोर, ये ऑक्जेलिक अम्ल से बना है, ऑक्जिलेटो, इसके ऊपर दो ऋण चिन्ह होता है, ट्राई है तो यहाँ पे हम लोग लगा देंगे ट्राई, ट्राई ऑक्जिलेटो, ट्राई ऑक्जिलेटो हो गया। और यहाँ देखिए आयरन आया है, लेकिन ये ऋणात्मक है मंडल, तो इसका नाम में भी हम आयरन ना लिख करके इसको फेरेट, यह रोमन भाषा में इसका ऑक्सीकरण अंक। अब देखिए यहाँ ये धन तीन हो गया और ये का ऋण दो होता है तो तीन दूना छः, इसका छः हो गया, इसका तीन, घट के तीन आएगा। अब उसके बाद इस उदाहरण को देखिए, यहाँ पे कोबाल्ट से दो लिगैंड जुड़े हुए हैं, एक क्लोराइड एक एथिलीन डाइएमीन और बाहर सल्फेट। तो पहले मंडल का नामकरण होगा। अब इसमें क्लोराइड पहले आया कि एथिलीन डाइएमीन। यदि एथिलीन डाइएमीन के अंग्रेजी के स्पेलिंग में जाएंगे, अंग्रेजी वर्णमाला क्रम में, तो ये ई से चालू होता है, हिंदी में भले ए लिखाता है, ई से, तो इसीलिए पहले क्या आएगा सीएल, और सीएल को बोलते हैं क्लोरिडो। कितना, दो की संख्या में है, तो ये हो जाएगा डाइक्लोरिडो, आप चाहें तो क्लोरो भी लिख सकते हैं, डाइक्लोरिडो। अब देखिए फिर इसमें डाई है, लेकिन दो के लिए हमको बीस लगाना है, क्योंकि इसके नाम में पहले से ही डाई शब्द छुपा हुआ है, तो बीस और उसके बाद कोष्टक के भीतर लिखा आएगा ये एथिलीन डाई एमीन।
कोष्टक बंद। अब उसके बाद कोबाल्ट धनात्मक है तो यहाँ कोबाल्ट ही लिखाएगा, यहाँ पे उसका ऑक्सीकरणांक और उसके बाद SO4 को कहते हैं सल्फेट, तो यहाँ हम इसको सल्फेट लिख देंगे। H2SO4 आपको पता है, SO4 दो हाइड्रोजन से जुड़ता है, मतलब इसके ऊपर दो ऋण चिन्ह होगा। तो देखिए दो ऋण चिन्ह, एथिलीन डाइएमीन उदासीन, इसके ऊपर भी दो ऋण चिन्ह, ये दोनों उधर जा करके धन चार हो जाएंगे, तो यहाँ पे रोमन संख्या में चार। तो दोस्तों इसी प्रकार से इन नियमों की सहायता से आप और भी उपसहसंयोजी यौगिकों के IUPAC नामकरण को कर सकते हैं। यदि कहीं समस्या हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में लिखिए, और चैनल पे नए आए होंगे तो इसे सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और दोस्तों को शेयर कीजिए।